Uday India, Uday India.
डोले चा डोला गोविंदम, चापे चा मधुसूदनम, रथे तु वामनम दृष्ट्वा पुनर्जन्म न विद्यते। अर्थात रथारूढ़ जगन्नाथ के जिसने भी दर्शन किए उसका पुनर्जन्म नहीं होता, यानी मोक्ष प्राप्त हो जाता है। नमस्कार, uday india digital में आपका स्वागत है। मैं हूं अंशुमान आनंद। भगवान जगन्नाथ के प्रसिद्ध रथ यात्रा महोत्सव की शुरुआत हो चुकी है। पुरी में इस रथ यात्रा का रंग ही अनूठा होता है, लेकिन दुनिया भर में जहां भी जगन्नाथ महाप्रभु के भक्त मौजूद हैं वो रथ यात्रा निकालते हैं, जो कि आषाढ़ के महीने में शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि से लेकर दशमी तिथि तक चलती है। मान्यता है कि इस दौरान महाप्रभु अपने रत्न सिंहासन से उतरकर भक्तों को दर्शन देने के लिए बाहर आते हैं। इस पवित्र अवसर पर दुनिया भर के भक्तों का मेला जुटता है, जो अपने प्रभु की एक झलक पाने के लिए उतावले होते हैं। वो अपने ईश्वर को स्पर्श करते हैं, उसका आलिंगन करते हैं, उनका रथ खींचने की होड़ लगाते हैं, उनके रास्ते की सफाई करते हैं। इस विश्व प्रसिद्ध रथ यात्रा को गुंडीचा यात्रा, घोष यात्रा, नीलाद्रि यात्रा, बहुधा यात्रा, रथ महोत्सव आदि कई नामों से जाना जाता है। इस महोत्सव के लिए कई महीने पहले से ही तीन रथ तैयार किए जाते हैं। इसमें से पहले रथ का नाम है नंदी घोष, जिस पर स्वयं जगन्नाथ महाप्रभु सवार होते हैं। यह रथ 45.6 फुट ऊंचा और 34.6 फुट चौड़ा होता है। इसमें 6 फुट व्यास के 16 पहिए लगाए जाते हैं। नंदी घोष रथ को लाल और पीले वस्त्रों से सजाया जाता है। इसमें चार सफेद घोड़े होते हैं। नंदी घोष रथ की रक्षा के लिए भगवान जगन्नाथ के नौ पार्श्व नेता स्थापित किए जाते हैं। इनके नाम हैं हरिहर, पांडु नरसिंह, गिरी गोवर्धनधारी, पंचमुखी महावीर, मधुसूदन, लक्ष्मण नारायण, रावण चतुर्भंग और चिंतामणि कृष्णा। इन नौ पार्श्व देवताओं की छवि रथ पर खूबसूरत पेंटिंग्स के जरिए बनाई जाती है। दूसरे रथ का नाम होता है तालध्वज, जिस पर भगवान जगन्नाथ के बड़े भाई बलभद्र के साथ राम और कृष्ण विराजमान होते हैं। यह रथ 45 फुट ऊंचा और 34.6 फुट चौड़ा होता है, जिसमें 6.6 फुट व्यास के 14 पहिए होते हैं। तालध्वज रथ को लाल और नीले वस्त्रों से सजाया जाता है। इस रथ में चार काले घोड़े जुते होते हैं। इस रथ की रक्षा के लिए भी नौ पार्श्व देवियां स्थापित होती हैं, जिनके नाम हैं रामचंडी, मंगला, बिमला, वाराही, हरचंडी, भद्रकाली, उमा यानी वनदुर्गा, कपट्यानी और अघोरा। इन रक्षक देवियों की छवि तालध्वज रथ पर सुंदर कलाकृतियों के जरिए उकेरी जाती है। जबकि तीसरा रथ भगवान जगन्नाथ की लाडली बहन सुभद्रा का होता है, जिसे दर्प दलन रथ के नाम से जाना जाता है। इस रथ की ऊंचाई चौवालीस दशमलव छह फुट और चौड़ाई इकतीस दशमलव छह फुट की होती है। इसमें छह फुट व्यास के बारह पहिए होते हैं। इस रथ को लाल और काले वस्त्रों से सजाया जाता है, जिसमें लाल रंग के चार घोड़े होते हैं। देवी सुभद्रा के दर्प दलन रथ की रक्षा के लिए भी नौ पार्श्व देवता नियत होते हैं, जिनके नाम हैं बलराम, अंगद, षडानन कार्तिकेश्वर, नटवर गणेश, प्रलंबारी महादेव, बैसी भुजा नरसिंहा, मधु कैटभ, नटांबर और अनंत वासुदेव। रथ यात्रा के पहले दिन महाप्रभु जगन्नाथ अपने भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा के साथ रथ रत्न सिंहासन छोड़कर राजसी ठाठ बाट के साथ रथ पर सवार होते हैं। इस परंपरा को पहांडी विजय कहा जाता है। इस दौरान ढोल, शंख, घड़ियाल, नाद का गंभीर स्वर गूंज रहा होता है, जिस पर श्रद्धालु झूमते हुए दिखाई देते हैं। माना जाता है कि इस समय धरती के समस्त देवी देवता उस स्थान पर उपस्थित होते हैं। इस दौरान पुरी के महाराजा सोने की झाड़ू लेकर भगवान के रथ यात्रा मार्ग की सफाई करते हैं और पूरे रास्ते पर चंदन का जल और चंदन चूर्ण का छिड़काव किया जाता है। इस परंपरा को छेरा पहारा कहते हैं, जिसके बाद श्रद्धालु तीनों रथों को खींचते हैं और उसे श्री मंदिर से गुंडीचा मंदिर तक ले जाया जाता है। इस गुंडीचा मंदिर को मौसी माँ के मंदिर के नाम से जाना जाता है। ये रास्ता लगभग तीन किलोमीटर का है। गुंडीचा मंदिर पहुंचकर तीनों रथों को रोक दिया जाता है, जिसके बाद भगवान के स्नान आदि की परंपराएं निभाई जाती है और फिर ढोल नगाड़ों के शोर के साथ भगवान गुंडीचा मंदिर में प्रवेश करते हैं। फिर महाप्रभु के विग्रह को गुंडीचा मंदिर में रख दिया जाता है। जहां पर भगवान विश्राम करते हैं उस स्थान को महावेदी या जन्म वेदी के नाम से जाना जाता है। भगवान सात दिनों के लिए इसी स्थान पर विश्राम करते हैं, लेकिन इस बीच यानी रथ यात्रा के पांचवें दिन आषाढ़ शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को हेरा पंचमी का उत्सव मनाया जाता है। इस दिन देवी लक्ष्मी गुंडीचा मंदिर में जगन्नाथ महाप्रभु से मुलाकात करने के लिए आती हैं, लेकिन मंदिर के दरवाजे बंद देखकर लौट जाती हैं। लेकिन लौटते समय माँ लक्ष्मी नाराज होकर महाप्रभु के नंदीघोष रथ का एक छोटा सा हिस्सा तोड़ देती हैं। हेरा पंचमी के बाद छठे दिन नंदीघोष, तालध्वज और दर्पदलन तीनों रथों को दक्षिण दिशा की तरफ घुमा दिया जाता है। इस परंपरा को दक्षिण मोड़ के नाम से जाना जाता है। तीनों रथों को गुंडीचा मंदिर के पूर्वी द्वार पर खड़ा किया जाता है और वापसी की यात्रा की तैयारी की जाती है। माना जाता है कि दक्षिण मोड़ के दौरान श्रीलंका में रावण के भाई विभीषण को भगवान दर्शन देते हैं। इसके बाद बहुधा यात्रा यानी वापसी की शुरुआत हो जाती है। ये रथ यात्रा का नौवां दिन होता है। बहुधा यात्रा के दौरान जब जगन्नाथ महाप्रभु का रथ श्रीनगर के पास मरीची कोटा पहुंचता है तो वहां लक्ष्मी नारायण भेंट की परंपरा निभाई जाती है, जिसके बाद आषाढ़ शुक्ल पक्ष एकादशी तिथि के दिन मध्याह्न के बाद रथ में विराजमान भगवान जगन्नाथ महाप्रभु को सोने के आभूषणों से सजाया जाता है, जिसे महाप्रभु का सुनावेशा कहा जाता है। जिसके बाद भगवान को अधर पान कराया जाता है, जिसमें महाप्रभु को नौ मिट्टी के बर्तनों में भरे सुगंधित द्रव्य का पान कराया जाता है। अधर पान के बाद पुजारी महाप्रभु की षोडशोपचार पूजन करते हैं, जिसके बाद मिट्टी के बर्तनों में को तोड़ दिया जाता है, जिससे उनमें भरा हुआ सुगंधित पान द्रव्य रथ के नीचे तक बहने लगता है। ऐसा माना जाता है कि उस समय भूत, प्रेत और अतृप्त आत्माएं भगवान के पान के वे यानी भगवान की जूठन उस द्रव्य का सेवन करके मोक्ष प्राप्त करती हैं। इसके बाद आषाढ़ त्रयोदशी तिथि को भगवान अपनी रत्नवेदी पर लौटते हैं। इस दौरान जगन्नाथ महाप्रभु रसगुल्ले से भरी हांडी माँ लक्ष्मी को समर्पित करते हैं और उन्हें मनाते हैं। इसके साथ ही रथ यात्रा महोत्सव संपन्न हो जाती है, जिसके बाद भगवान जगन्नाथ पूरे एक वर्ष के लिए मंदिर में स्थापित हो जाते हैं। दरअसल रथ यात्रा एक आयोजन है भक्त और भगवान के मिलन का। जब भक्त रत्न सिंहासन पर रहने वाले भगवान को अपने बीच पाते हैं और उनसे एकात्म महसूस करते हैं। यह प्रतीक है भारत की प्राचीन विरासत का, जिसमें भक्त और भगवान एकाकार हो जाते हैं और उस अद्वैत की भावना का एहसास करते हैं जो कि योगियों और सन्यासियों को बरसों की तपस्या के बाद प्राप्त होती है। इस साल जगन्नाथ महाप्रभु की रथ यात्रा की हर झलक हम आपको uday india के सामने दिखाएंगे। देखते रहिए uday india digital. जय जगन्नाथ, जय सनातन धर्म।